Namskar Dosto, मैं राधा आपके अपने राधे किचन में स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने वाले हैं दही मसाले वाली हरी मिर्ची, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब होती है। इसे आप पूड़ी, पराठा, रोटी किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की रेसिपी। इसके लिए हमने लिए 200 ग्राम हरी मिर्ची ताज़ी और दही लिया है हमने। फ्रेश दही लें ज़्यादा अच्छा रहेगा। सरसों का तेल लिया है 4 से 5 टेबल स्पून। हमने लिया है हल्दी, गरम मसाला, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, नमक और राई और जीरा, और हम लेंगे 2 चुटकी हींग। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने मिर्चियों को अच्छे से धो के साफ़ करके रख लिया था पहले से ही। आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से जो थोड़ा सा पानी दिखा है दिख रहा है उसको मैंने रुमाल से अच्छे से साफ़ कर लिया है। आप किसी भी साफ़ कपड़े से इन्हें पोंछ लें और इन्हें बीच में से चाकू की सहायता से इनमें चीरा लगा लें। अगर कोई मिर्ची बड़ी है तो उसे आप 2 टुकड़ों में भी कर सकते हैं। जैसे ये मिर्ची बड़ी है तो मैंने इसे 2 टुकड़ों में कट कर लिया है। डंठल आप मिर्चियों के हटा दें और इस तरीके से लगभग मैं अपनी सभी मिर्चियों को मैंने कट कर लिया था। अब हम गैस जलाते हैं। इस पर मैं रख रही हूँ कढ़ाई और हम इसमें रखेंगे सरसों का तेल। कोशिश करें कि आप मिर्ची को सरसों के तेल में ही बनाएं, क्योंकि इससे मिर्ची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मैंने 4 से 5 टेबल स्पून सरसों का तेल लिया है। तेल को अच्छे से हम गरम कर लेंगे, जिससे उसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। और जैसे ही हमारा तेल गरम होता है हम इसमें राई और जीरा डाल देंगे और इसके साथ ही मैंने जो 2 चुटकी हींग ली है वो भी मैं इसमें मिला रही हूँ। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले मिला सकते हैं, पर मैंने केवल राई और जीरा ही लिया है। आप चाहें तो साबुत धनिया, सौंफ ये भी मिला सकते हैं। इसके साथ ही मैं इसमें 1 से 1.5 चम्मच मैंने बेसन मिलाया है और हमें बेसन को लगातार चलाते रहना है तब तक जब तक कि बेसन के भुनने की अच्छे से स्मेल ना आने लगे। स्मेल के आने से आपको पता लग जाएगा कि हमारा बेसन लगभग भुन चुका है। तो लगातार सिम आंच में बेसन को चलाते रहें। इसके बाद हम हमारी जितनी भी हमने मिर्चियाँ ली है वो सब इसमें ऐड कर देंगे और उन्हें अच्छे से चम्मच की सहायता से मिला लेंगे। जैसे ही ये सब मिल जाएगा हम इसे थोड़ी देर के लिए 2 से 3 मिनट के लिए ढक देंगे, ताकि हमारी जो मिर्चियाँ हैं वो हल्की सी नरम हो जाएं। पकाइएगा नहीं, थोड़ा सा नरम करना है। अब हम हमारे सारे पिसे मसाले इसमें मिला दिए मैंने। नमक, नमक हम सबसे लास्ट में मिलाएंगे। धनिया पाउडर है, हल्दी है, गरम मसाला है और कश्मीरी लाल मिर्च है। कश्मीरी लाल मिर्च में मिर्च नहीं होती है, वो केवल हम कलर के लिए डाल रहे हैं। हम ऑलरेडी हरी मिर्ची बना रहे हैं और ये ज़्यादा तेज़ नहीं है। इसके साथ ही मैं इसमें फ्रेश दही मैंने लिया है। कोशिश करें कि आप भी फ्रेश दही लें। खट्टे दही से थोड़ा सा टेस्ट का फ़र्क हो जाता है। अगर आप ताज़ा दही लेंगे तो उससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आपको मिलेगा।
अच्छे से हम दही को इसमें मिर्चियों के साथ मिलाते रहेंगे, अच्छे से चलाते रहें और हमारा दही फटेगा भी नहीं, क्योंकि हमने इसमें जो बेसन मिलाया है उसकी वजह से हमारा जो जो मिर्ची है वो बिल्कुल भी ऐसी फटी फटी सी हमको नहीं लगेगी। और अब हम इसमें इसको जो हमारा लास्ट का जो एक मसाला बच गया है नमक, वो हम इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा सफ़ेद नमक दोनों यूज़ किए हैं। अब हम इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट में लगभग ये बिल्कुल रेडी है। हमारी जो मिर्चियाँ हैं वो बिल्कुल खाने के लिए बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हैं। और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगी। चटपटी मसालेदार हमारी रेसिपी बिल्कुल रेडी है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो घर पे ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।